Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस lecture में हम पढ़ेंगे polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और इजी प्रोसेस है। इसको हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो Polymerase Chain Reaction है, जब आपका इसका नाम पढ़ोगे ना तो आपको वैसी सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये क्या कर रहा है? पॉलीमराइजेशन कर रहा है ना। What is polymerization? Poly मतलब एक से ज़्यादा और मराइज फॉर्मेशन, एक से ज़्यादा कॉपी बनाना, ठीक है ना। किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ की, जैसे फोटोकॉपी मशीन पे आप जाते हो, आपने देखा होगा कि वो एक पेपर डालता है और उसकी बहुत सारी फोटोकॉपी निकाल देता है। तो this is photocopy machine. तो इसमें क्या हो रहा है? Polymerase Chain Reaction, एक ऐसा चेन रिएक्शन जो बार बार सेम रिएक्शन बार बार होगा, इसलिए उसको चेन बोला गया। चेन हो गया या साइकिल हो गया, उसका क्या मतलब होता है कि जहां से शुरू हुआ है वहीं आके खत्म होना है उसको। तो ये है Polymerase Chain Reaction. बहुत सिंपल स्टेप में मैं इसको समझा देता हूँ, बहुत इजी है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या होता है, हमने कोई डी एन ए का सेगमेंट लिया जिसको हमें पॉलीमराइज करना है, ठीक है ना। एक्स वाई जेड कोई भी हो सकता है। हमने सबसे पहले इसको डीनेचर किया। Now what is denature? आपको पता होगा कि उसका जो नेचुरल फॉर्मेट है उसको ख़त्म कर देना। This process is called denaturation. Obvious सी बात है, आपको दोनों डी एन ए स्ट्रैंड सेपरेट करने हैं, और अगर डी एन ए स्ट्रैंड को सेपरेट करना है तो आपको भी पता है टेम्परेचर हाई होना चाहिए। तो जनरली जो टेम्परेचर आपको बुक्स में लिखा मिल जाएगा दिस, लेकिन कभी भी रेंज को मत छोड़ना। कई सारे बच्चे मेरे पास डाउट्स लेके आते हैं कि सर इस बुक में इतना लिखा है, दूसरी बुक में उतना लिखा है और तीसरी बुक में तो कुछ और ही लिखा है। तो हमेशा याद रखना, ये जितनी भी प्रैक्टिकल प्रोसेस होती हैं ये वेरी करती हैं। जैसे मान लो जहाँ पे ये प्रोसेस हो रही है, अब मान लो किसी ठंडे एरिया में ये प्रोसेस हो रही है तो टेम्परेचर और बढ़ाना पड़ गया। मान लो सहारा डेजर्ट में आप ये प्रोसेस कर रहे हो तो टेम्परेचर कम ही हो जाएगा। सराउंडिंग टेम्परेचर का भी चीज़ों पर फ़र्क पड़ता है। ऐसी आप फिजिकल जो एक्सपेरिमेंट करते हैं अपनी केमिस्ट्री लैब में, फिजिक्स लैब में, आप कई बार देखते होंगे कि जो मेन उनका लिखा रहता है टेम्परेचर सेल्सियस में, उससे कम या ज़्यादा भी आपकी वैल्यूज़ आप आ, आ सकती है और कई बार आती भी है। उनका रीज़न यही रहता है, ह्यूमिडिटी कितनी है और वहाँ का टेम्परेचर आसपास का सराउंडिंग का कितना, बहुत सारी चीज़ों का फ़र्क पड़ता है। Particularly if you talk about P C R, P C R कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप खुलेआम सरेआम कर रहे हो, लेकिन स्टिल यहाँ पे टेम्परेचर वेरिएशन आपको दिमाग में रखना है। कभी भी ये डायरेक्ट अगर कॉन्सेप्ट की बात बोलूँ तो अगर मान लो यहाँ छियानवे की जगह सत्तानवे ऑप्शन में मिल जाए और बाकी के ऑप्शन पचास हो, चालीस हो, तीस हो, तो ऑब्वियस सी बात है सत्तानवे टिक करके आ जाना, ठीक है ना, फिर बेवकूफ़ी मत करना। हाई टेम्परेचर में क्या होगा, ये वाला जो स्ट्रैंड है मान लो ये आ गया और इसके ऊपर वाला जो स्ट्रैंड है मान लो ये, दोनों स्ट्रैंड क्या हो गए, सेपरेट हो गए। नेक्स्ट प्रोसेस आता है annealing. Now what is annealing? जब आप एनील वर्ड पढ़ पढ़ते हो तो एनील शब्द का मतलब होता है ज्वाइन करना। क्या करना? ज्वाइन करना, किसी चीज को जोड़ना। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहाँ पे प्राइमर, कौन? प्राइमर, ये ये पिंक कलर का, I hope आप अप्रिशिएट कर पा रहे होंगे, ये येलो कलर का प्राइमर, ठीक है ना। तो ये एक्चुअली में क्या है, जैसे आपको पता होगा प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन होती है, तो रेप्लिकेशन में सबसे पहले कौन आता है, आर एन ए प्राइमर।
तो ये प्रोसेस भी सेम टू सेम क्या है, रेप्लिकेशन है। इसमें क्या होगा, R N A primer five prime से थ्री प्राइम, डी एन ए polymerase इसमें बाइंड करेगा। क्या होगा इसके बाद, इसके बाद डी एन ए पॉलीमरेज इसमें बाइंड करेगा और प्रोसेस को आगे बढ़ाएगा और पूरा का पूरा डी एन ए मॉलिक्यूल ऐसा बना देगा। अगला सवाल, सर ये आर एन ए प्राइमर कहाँ से आया, कहाँ से मिला हमें? हमने इसे सिंथेटिकली लैब में बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर इसका टेम्परेचर रेंज क्या होना चाहिए? क्योंकि इसमें तो हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ रेप्लिकेशन करवा रहे हैं, हमको ज़रूरत नहीं है ऐसे कोई बहुत ज़्यादा हैवी टेम्परेचर की, लेकिन स्टिल टेम्परेचर जो रेंज है forty to sixty degree Celsius के बीच में कुछ भी दी जा सकती है। आपको छप्पन दे दी, आपको चौवालीस दे दी, कुछ भी एक्स वाई जेड, अलग अलग बुक्स अलग अलग चीज़ें लिखती हैं। नेक्स्ट, अब एक और चीज़, अगला सवाल आता है, सर हमको पता था कि डी एन ए पॉलीमरेज जो एंजाइम है वो जनरली क्या होता है, टेम्परेचर सेंसिटिव है, तो क्या वो इतने हाई डिग्री सेल्सियस पे सर्वाइव कर पाएगा? मैंने कहा गुड क्वेश्चन। इसीलिए हम यहाँ पे डी एन ए पॉलीमरेज की जगह एक दूसरा एंजाइम यूज कर सकते हैं, that is Taq polymerase. Taq polymerase. Now what is Taq polymerase? Taq polymerase is obtained from enzyme Thermus aquaticus. नाम से ही थर्मस और एक्वाटिकस पानी में पाया जाता है। ये जो एंजाइम है इसकी खासियत ये है कि हाई टेम्परेचर पे भी ये जो रेप्लिकेशन की प्रोसेस है वो कैरी कर सकता है, इसीलिए ये जो एंजाइम है ये टेक पॉलीमरेज है। ये चीज़ समझ में आई ना। नेक्स्ट, रेप्लिकेशन की स्टॉप प्रोसेस या फिर इसको हम एक्सटेंशन भी बोलते हैं। रेप्लिकेशन ना मिले तो आपको बुक्स में क्या मिलेगा, एक्सटेंशन। एक्सटेंशन मतलब आपको पता है सिंपल जो प्राइमर था उसको हमने एक्सटेंड कर दिया, प्राइमर जो था उसको एक्सटेंड कर दिया, this is extension. और ये जो टेम्परेचर है चौहत्तर डिग्री सेल्सियस आइडियली आप मान के चलते हो, और थोड़ा सा ऊपर नीचे भी आपको मिल सकता है। अगेन यही साइकिल रिपीट होगी। कितनी बार रिपीट करना है, NCERT ने बोला है कि हम चाहे तो वन बिलियन टाइम्स इसको रिपीट कर सकते हैं, हमारी इच्छा के अनुसार है, ठीक है ना। तो ये आपका पूरा process of polymerase chain reaction. Again जो थ्योरी है not so important, ज़बरदस्ती की सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। मैंने इससे ज़्यादा आपको पढ़ा है, जितना यहाँ पे लिखा हुआ है उससे काफ़ी ज़्यादा पढ़ा है, और ये ज़्यादा बेटर मेथड है आपको चीज़ें पूरी तरह से एक्सप्लेन करने का। यहाँ पे वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। नेक्स्ट, अगेन एक चीज़ अगर मैं आपसे बात करूं, बाय चांस एक बार मैंने एम सी क्यू देखा था, उनने ये पूछा था कि ये एंजाइम जो है टेक पॉलीमरेज, इसके अलावा आपको किस चीज़ की, किस आयन की ज़रूरत पड़ सकती है ये रेप्लिकेशन प्रोसेस करने के लिए, that is M G two plus. M G two plus use होता है और ए टी पी यूज़ होता है। अब ये जो है ये एक रेयर क्वेश्चन है, शायद ही कभी पूछा जाए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एप्लीकेशन क्या क्या यूजेस हो सकते हैं, detection of pathogen, pathogen detection के लिए। Next, diagnosis of specific mutation, कोई भी अगर मान लो अब आप डी एन ए को इतने बार एम्पलीफाई कर रहे हो तो उसमें बारीक चीज़ों पे भी ध्यान दे सकते हो, कोई म्यूटेशन है तुरंत पकड़ लोगे।
Used in D N A fingerprinting, आपने पढ़ा था डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जब मैंने पढ़ाया था कि उसमें पीसीआर यूज़ होता है। Detection of specific micro organism, कोई अगर अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का डीएनए है, कुछ और उसमें अगर एनोमली है, एबनॉर्मेलिटी है, तुरंत पता चल जाएगा। Parental diagnosis, now what is parental? आप जब बच्चे का जो है वो बर्थ नहीं है, वूम्ब के है, तो वूम्ब के अंदर ही आप उसके डीएनए को निकाल के देख सकते हो कि उसका जो क्रोमोसोमल पैटर्न हमने बताया था ना एमनियोटिक फ्लूइड में होता है, उस क्रोमोसोमल पैटर्न में आप देख सकते हो कि क्या उस बंदे को कोई बीमारी है, क्या उस बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, कुछ और इशू है, जेनेटिक इशू, तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हो। Diagnosis of plant pathogens, plant pathogens को आप देख सकते हो, उनको कोई प्रॉब्लम है, पैलियोन्टोलॉजी में इसका यूज़ हो सकता है ना। जहाँ जहाँ पे डीएनए का इन्वॉल्वमेंट है वहाँ हर जगह पे आप इसको देख सकते हो। पैलियोन्टोलॉजी भी हम कैसे करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हमको कैसे पता चला कि चिंपांजी जो है वो हमारे क्लोजेस्ट रिलेटिव हैं, बात यही थी ना, क्योंकि हमने उनसे अपने क्रोमोसोम पैटर्न्स को मैच किया है। तो अगेन डीएनए की बात आई तो यहाँ पे जरूर gene therapy, again gene therapy तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों, कैसे आपको डीएनए एम्पलीफाई करना है, जो भी डिजायर्ड सेगमेंट है वो एम्पलीफाई करना है ताकि आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सको, तो जीन थेरेपी। तो I hope आपको ये पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो समझ आया इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you.